Hello friends, welcome to Studybuzz. अगर आप एक MBA एस्पिरेंट हो तो शायद ये आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आप अपने 20 से 25,000 रुपीस सेव कर पाओगे एंड आपका जो ड्रीम MBA कॉलेज है उसके पूरे के पूरे प्रोसेस को भी अच्छी तरीके से डिकोड कर पाओगे। तो ये वीडियो बहुत ध्यान से देख लेना, एक एक CAT और MBA एस्पिरेंट के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो CAT 23 का नोटिफिकेशन आउट हो चुका है एंड अब जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो ये है, सर जितने भी MBA कॉलेजेस हैं उनका हमें क्या करना है, उनका हमें जो फॉर्म है वो CAT एग्जाम से पहले फिल करना है या CAT के रिजल्ट के बाद फिल कर सकते हैं। अभी तो मुझे पता ही नहीं मेरी प्रिपरेशन किस लेवल पे है, तो मैं कॉलेजेस कैसे डिसाइड करूं एंड बहुत सारे अदर फैक्टर। तो आप एक बार सबसे पहले ये समझ लो कि जितने भी MBA कॉलेजेस होते हैं उनके आपको इंडिविजुअल फॉर्म्स फिल करने पड़ते हैं। मान लो आपने CAT में 99 परसेंटाइल स्कोर कर लिया, ठीक है, लेकिन आपने एफएमएस कॉलेज का अलग से फॉर्म नहीं भरा था तो एक कॉलेज आपको कॉल नहीं करेगा। सिमिलरली लेट्स से आप एसपी जैन में जाना चाहते हो लेकिन आपने इस कॉलेज का इंडिविजुअली फॉर्म नहीं भरा था तो ये कॉलेज भी आपको कॉल नहीं करेगा। तो कहने का मतलब ये है कि जब आप अपने एग्जाम्स को अपीयर करोगे, क्योंकि अब CAT का नोटिफिकेशन आ चुका है, सारे कॉलेजेस के फॉर्म्स वन बाय वन आने वाले हैं, तो आप कैसे प्लान करोगे कि मुझे ये वाला फॉर्म फिल करना है या मुझे ये वाला फॉर्म फिल करना है, मैं किस तरह से डिसाइड करूं, मेरा प्लानिंग स्ट्रक्चर क्या होना चाहिए। तो एक एक चीज आपको इस वीडियो में क्लियर हो जाएगी। तो इसके प्रॉपर नोट्स बना लेना एंड अपने सारे के सारे फ्रेंड्स का शेयर कर देना, क्योंकि हर साल मैंने देखा है बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जो अच्छा स्कोर तो करते हैं लेकिन क्योंकि उन्होंने कॉलेज का फॉर्म फिल नहीं करा था, बाद में वो कॉलेज की फॉर्म रीओपन नहीं होती तो वो उस ड्रीम कॉलेज में एडमिशन नहीं ले पाते। तो बहुत ध्यान से समझते हैं। My name is Saurabh Kothari, let's start. तो सबसे पहले और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि देखो आपको पता है CAT एग्जाम के थ्रू जो आपके टॉप कॉलेजेस है वो होते हैं आईआईएम्स। तो आईआईएम्स का जब आप फॉर्म फिल करते हो ना तो वो आपको कोई अलग से फॉर्म फिल नहीं करना पड़ता। जब आप CAT का फॉर्म फिल करते हो ना, तो जब आप CAT की सारी की सारी डिटेल्स डालते हो तो एंड में आपके पास ऑप्शन आता है कि आप कौन-कौन से आईआईएम में अप्लाई करना चाहते हो। तो जब आईआईएम्स की बात आती है तो मैं आपको पहले ही बताया तो वहां पे सारे के सारे कोर्सेज और सारे के सारे कॉलेजेस टिक कर देना। बहुत सारे बच्चे गलती क्या करते हैं, सर मुझे तो सिर्फ आईआईएम अहमदाबाद और बेंगलोर में जाना है, बाकी कॉलेजेस में टिक नहीं करूंगा, जो बहुत ही एक गलत अप्रोच है। मेरी क्या रिकमेंडेशन है, टिक एवरी सिंगल कॉलेज। क्यों? क्योंकि आपको कोई एक्स्ट्रा फीस वहां पे नहीं पे करनी है, जो CAT की फॉर्म फीस है वही आपको पे करनी है। तो आप सारे कॉलेजेस पे टिक कर दो ना, जब आपका एंड में रिजल्ट आएगा उसके बाद आप डिसाइड करना कौन से में जाना है कौन से में नहीं जाना। मान लो आपने पहले सिर्फ आईआईएम अहमदाबाद टिक कर दिया और कोई कॉलेज टिक ही नहीं किया, तो उसके बाद आपको कोई भी कॉलेज कॉल नहीं करेगा, कोई भी आईआईएम कॉल नहीं करेगा एंड आपका पूरा का पूरा ईयर वेस्ट हो जाएगा। तो टिक एवरी सिंगल कॉलेज, जो भी आईआईएम वहां पे आपको दिख रहा है, जो भी कोर्स आपको वहां पे दिख रहा है, चाहे आपको वहां पे एडमिशन लेना हो चाहे नहीं लेना हो, ये आप एंड में डिसाइड करना, ठीक है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज है, कुछ कुछ आईआईएम्स ऐसे हैं जो इंडिविजुअल फॉर्म भी निकालते हैं। बहुत ही दो चार आईआईएम्स होते हैं जिनका आपको अलग से भी फॉर्म फिल करना है, उसके लिए मैं नोटिफाई कर दूं, जैसे ही उसका नोटिफिकेशन आएगा, फॉर्म आएगा, मैं अपडेट कर दूंगा आपको। तो अगर आपको लगेगा मैं उसकी एलिजिबिलिटी में फॉलो होता हूं, मेरा स्कोर उतना आया है, तो आप वो इंडिविजुअल फॉर्म भी फिल कर देना, ठीक है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज क्या है, आपको पता है CAT का जो स्कोर होता है अपार्ट फ्रॉम आईआईएम जितने भी इंडिया के टॉप कॉलेजेस हैं वो भी एक्सेप्ट करते हैं, जैसे एफएमएस हो गया, आपका एमडीआई गुड़गांव हो गया, देन उसके बाद एसपी जैन हो गया, देन अगर आप देखोगे आईआईटीज हो गए, दिल्ली यूनिवर्सिटी में अगर आप एडमिशन लेना चाहते हो डीएससी हो गया, देन आपका डीएफएस हो गया, तो इन सब कॉलेजेस में एडमिशन लेने के लिए, इसके अलावा आईएमटी गाजियाबाद हो गया, आईएमआई हो गया, एक्साइम भी हो गया, देन फोर कॉलेज हो गया, आपका जितने भी MBA colleges हैं इन सब के आपको इंडिविजुअल फॉर्म्स भरने पड़ेंगे। जैसे जैसे इनकी कॉलेज की वेबसाइट पे फॉर्म्स आउट होंगे आपको फिल करने पड़ेंगे, तभी आप इन कॉलेज के लिए एलिजिबल हो पाओगे। नो मैटर आपका CAT में कितना स्कोर आता है, आपका एंट्रेंस में कितने मार्क्स आते हैं, अगर आपने कॉलेज का इंडिविजुअल फॉर्म नहीं भरा है तो भाई आपको इन कॉलेज से ना ही इंटरव्यू कॉल आएगी, ना ही आप वहां पे एडमिशन ले पाओगे। थर्ड इंपॉर्टेंट चीज क्या है, कॉलेजेस की प्लानिंग करना। क्यों? क्योंकि भाई आप में से बहुत सारे बच्चों का एक क्वेश्चन होगा, सर अभी तो मैं अपनी प्रिपरेशन कर ही रहा हूं, अभी तो मैंने मॉक्स देना स्टार्ट ही किया है, तो मुझे क्या पता कि मेरी क्या परसेंटाइल आएगी, मैं किस तरीके से कौन सा कॉलेज फॉर्म फिल करूं, मैं अभी अपनी परफॉर्मेंस के बेसिस पे कैसे अपने आप को एनालाइज करूंगी मेरा CAT में क्या स्कोर आएगा। क्योंकि इनमें से बहुत सारे ऐसे कॉलेजेस के फॉर्म है जो आपको बिफोर CAT फिल करने पड़ते हैं, आपको CAT से पहले ही अपने फॉर्म फिल करने पड़ते हैं बिना किसी आइडिया के कि आपका क्या स्कोर होगा, क्या पेपर आया है, कैसे आपने परफॉर्मेंस दिया है, but you have to fill the form. तो how do you decide that? तो इसके लिए हमारे सामने एक पूरा का पूरा स्ट्रक्चर है। देखो मैं आपको क्या रिकमेंड करता हूं, देखो जब आप मॉक टेस्ट देना स्टार्ट करोगे, अभी आपके पास फॉर्म भरने में टाइम है, CAT की विंडो ओपन है, आप अराउंड फाइव मॉक्स के आसपास अपीयर करो, ठीक है। फाइव मॉक्स अपीयर करके उनका एवरेज परसेंटाइल निकालो, आपका एवरेज परसेंटाइल क्या आ रहा है, ठीक है। उस एवरेज परसेंटाइल में आप टेन से फिफ्टीन परसेंटाइल इंक्रीज कर दो एंड उसके बेसिस पे जो जो आपके कॉलेजेस हैं वहां पे आपकी ज्यादा प्रेफरेंस होगी। हाउएवर हम लोग एक और बेटर अप्रोच फॉलो कर सकते हैं। मान लो आपका टारगेट है सर मेरे को ना इतना तो पता है मैं सेवेंटी फाइव एट्टी ले आऊंगा, अब मेरी उससे ऊपर कितनी आएगी वो डिपेंड करता है CAT के एग्जाम पे। तो आप क्या कर सकते हो, जनरली मैं जो आपको रिकमेंड करता हूं वो ये है कि नाइंटी फाइव से हंड्रेड परसेंटाइल वाले जो कॉलेजेस हैं दो तीन कॉलेज उसमें फिल कर दो, नाइंटी से नाइंटी फाइव वाले जो कॉलेजेस हैं उसके दो तीन कॉलेजेस फिल कर दो, एट्टी फाइव से नाइंटी वाले जो कॉलेजेस हैं दो तीन वो कॉलेज फिल कर दो, एंड एट्टी से एट्टी फाइव वाले जो हैं वो दो तीन कॉलेज फिल कर दो। काफी सारे बच्चे गलती क्या करते हैं, वो सारे के सारे जो कॉलेजेस है ना वो नाइंटी फाइव से हंड्रेड वाले भर देते हैं। अब मान लो उसका गलती से नाइंटी थ्री परसेंटाइल रह गया, अब नाइंटी थ्री परसेंटाइल रहने की वजह से ये वाला कोई कॉलेज उसको कॉल नहीं करेगा और बाकी उसने किसी कैटेगरी के फॉर्म भरे ही नहीं है, तो पूरा ईयर वेस्ट हो गया। तो बहुत इंपॉर्टेंट आपको ये समझना कि भाई कॉलेजेस की प्लानिंग इतने स्ट्रक्चर्ड तरीके से करो कि आपका एडमिशन भी हो जाए, आपके मिनिमम पैसे भी लगे एंड आप हर एक कैटेगरी को कैटर कर लो ताकि आपके पास बैकअप ऑप्शन भी है और आपके सामने बेस्ट ऑप्शन भी अवेलेबल है। तो फाइव मार्क्स के एवरेज परसेंटाइल निकाल के टेन से फिफ्टीन वाला जब आप इंक्रीज कर दोगे वहां पर आप एक दो कॉलेज एक्स्ट्रा फिल कर सकते हो, क्योंकि मोर और लेस जनरली इसके आसपास आपका स्कोर रहता है, ठीक है। अब अगर मैं आपको बात करूं कि भाई आपको और ज्यादा प्लानिंग कैसे करनी है, किस तरह से आप पूरी बेटर अप्रोच बना सकते हो, तो यहां पे मैंने आपके लिए क्या करा है, सारे के सारे जो लिस्ट ऑफ कॉलेजेस है ना उनको तीन कैटेगरी में डिवाइड कर दिया, type A, type B and type C. इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ टाइप ए ये है जो आपको बिफोर CAT exam फिल करने पड़ेंगे। जिस दिन आपकी CAT की लास्ट डेट होगी उससे पहले पहले ही ये जो कॉलेजेस है इनके फॉर्म्स बंद हो जाएंगे, ठीक है, तो वो आपको फिल करने हैं। टाइप बी कौन से हैं, जो आपको आफ्टर CAT अलाउ करता है, after CAT but before result. तो काफी सारे ऐसे कॉलेजेस भी हैं इंडिया में जो कहते हैं आपने CAT exam दे दिया, अब हमारी डेट ओपन है, लेकिन रिजल्ट से पहले पहले आपको फिल करना है। तो यहां पे आपको क्या अप्रोच फॉलो करनी चाहिए। एंड टाइप सी कौन से कॉलेजेस हैं जिनके फॉर्म्स आफ्टर CAT exam भी ओपन रहते हैं या फिर रीओपन हो जाते हैं। तो हमारा माइंडसेट क्या होना चाहिए, हमारा माइंडसेट होना चाहिए सबसे पहले हम इस कैटेगरी को कैटर कर ले। अगर हम इनमें से कोई भी कॉलेज टारगेट कर रहे हैं तो ये हमें फिल करना चाहिए। दूसरा, यहां पे हम क्या कर सकते हैं, जैसे आपने एग्जाम दे दिया, आपको पता है विद इन अ वीक और टू वीक आपकी आंसर की आ जाती है, आपको एक्सपेक्टेड कट ऑफ पता चल जाती है, उसके बेसिस पर आप डिसाइड कर सकते हो कि ये जो कॉलेजेस अभी ओपन है वो फिल करने की नहीं करने। एंड टाइप सी जो है इसको आप अभी बिल्कुल मत फिल करो, क्योंकि आपको पता है CAT रिजल्ट जब आ जाएगा उसके बाद भी ये फॉर्म जब ओपन रहेंगे तो अगर आपकी कट ऑफ मैच होती है, हर साल की कट ऑफ तो हमें पता ही होती है, अगर आपका स्कोर आपकी परसेंटाइल उसको क्रॉस करती है तो आप फॉर्म फिल करो, अदरवाइज क्यों फॉर्म फिल करोगे, राइट, वो आपके पैसे वेस्ट हो जाएंगे। तो इस तरह से अगर आप अपने माइंडसेट लेके चलोगे तभी जाके आप वेल स्ट्रक्चर्ड तरीके से एक सिस्टमैटिक पैटर्न से इन सारे कॉलेजेस को डील कर पाओगे। अब क्वेश्चन ये निकल के आता है, सर इतने सारे जब कॉलेजेस के फॉर्म्स आएंगे तो मुझे पता कैसे चलेगा? तो मेरी स्ट्रॉन्ग रिकमेंडेशन है चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लो, क्योंकि अब आने वाले फ्यू मंथ्स में हम इतनी सारी वीडियोस बनाएंगे। कोई भी कॉलेज का फॉर्म आ रहा है उसका फॉर्म फिल कैसे करना है, किस तरह से पूरे प्रोसेस को डील करना है, ये इंपॉर्टेंट डेट्स है, ये इसकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ रहती है, ये प्लेसमेंट्स है, क्या आप वहां पे जाना चाहते हो नहीं जाना चाहते, ये सारे के सारे अपडेट्स आपको इस चैनल पर मिलते हैं। हर साल हम लोग भाई इतनी सारी वीडियोस बनाते हैं, जो भी फॉर्म आता था कि आपका जो फोकस है वो आपका पढ़ाई पर रहे, कोई भी आपकी इंपॉर्टेंट चीज मिस ना हो, आपकी जो preparation है वो सॉलिड चलती रहे। इसके साथ साथ आपको जितने भी इंपॉर्टेंट एग्जाम्स हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट कॉलेजेस हैं, जो भी फॉर्म फिलिंग का प्रोसेस है, आपको उसके लिए हम लोग नोटिफाई करते रहेंगे। अब अगर हम बात करें कि सर टाइप ए जो बिफोर द CAT exam है उनमें कौन-कौन से कॉलेजेस आते हैं, तो अगर हम इस कैटेगरी के कॉलेजेस को समझे जो भाई टाइप ए में फॉल होते हैं बिफोर द CAT exam, मतलब CAT exam आपको पता है कौन सी डेट को है, आपका एग्जाम है ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ नवंबर को, है ना, ट्वेंटी सिक्स नवंबर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री को आपका CAT का एग्जाम होने वाला है। तो बहुत सारे कॉलेज के फॉर्म ऐसे हैं जो आपको ट्वेंटी सिक्स से पहले पहले ही फिल करने होंगे, तो वो तो मैं आपको कंप्लीट लिस्ट बताता रहूंगा, जो जो फॉर्म आता रहेगा उसकी इंपॉर्टेंट डेट्स क्या है, क्या प्रोसेस है। लेकिन अगर मैं आपको कुछ कॉलेजेस की लिस्ट दूं, सर ये कॉलेजेस मुझे बता दो जो डेफिनेटली बिफोर द CAT मुझे फिल करने होते हैं, तो एमडीआई गुड़गांव एक कॉलेज है। एमडीआई गुड़गांव में अगर आप एडमिशन लेना चाहते हो, one of the top college है, लेकिन अगर आप इसमें एडमिशन लेना चाहते हो तो CAT से पहले पहले इसका फॉर्म फिल करना पड़ता है, फिर ये बंद हो जाता है, फिर ये रीओपन भी नहीं होता है। सिमिलरली एक दो सालों से एसपी जैन भी यही कर रहा है, पहले एसपी जैन रिजल्ट से पहले करता था, बट भाई CAT exam से पहले इनकी डेट आ जाती है, तो इसका जैसे ही फॉर्म आएगा मैं आपको नोटिफाई कर दूंगा कि इसकी इंपॉर्टेंट डेट्स क्या है, उसके बेसिस पे आपको एसपी जैन का फॉर्म फिल करना है। जनरली CAT exam से पहले पहले तक एसपी जैन का फॉर्म बच्चों को फिल करना होता है, उसके बाद ही आप इस कॉलेज के लिए एलिजिबल हो पाते हो। और भी कुछ कॉलेजेस है, उसकी लिस्ट मैं आपको टाइम टू टाइम बताता रहूंगा। टाइप बी अगर मैं बात करूं, after CAT but before result, भाई रिजल्ट से पहले पहले भाई आपको उन कॉलेजेस के फॉर्म फिल कर देना। वो कौन से कॉलेजेस होते हैं वही, उसमें आपका सबसे पहला कॉलेज हो गया एफएमएस। एफएमएस जो एक ड्रीम कॉलेज है। पहले एफएमएस का फॉर्म क्या होता था, बिफोर CAT होता था, बट लास्ट दो साल से क्या हो रहा है, आफ्टर CAT, बट रिजल्ट से पहले पहले तक इसका फॉर्म ओपन रहता है। तो जैसे ही इसका फॉर्म भी आएगा, एफएमएस का फॉर्म आएगा, उसकी भी मैं आपको कंप्लीट क्लैरिटी देता रहूंगा। सिमिलरली अगर मैं दिल्ली यूनिवर्सिटी के कॉलेजेस की बात करूं, आपको पता है दिल्ली यूनिवर्सिटी में बहुत सारे ऐसे कॉलेजेस हैं जो आपको भाई MBA कराते हैं एंड बहुत ही स्ट्रॉन्ग आरओआई भी है। स्ट्रॉन्ग आरओआई का मतलब यही हुआ कि भाई बहुत कम फीस में आपकी पढ़ाई हो जाती है और क्योंकि इनके जो फॉर्म्स होते हैं वो रिजल्ट से पहले पहले आप फिल कर सकते हो, तो आपको एक आइडिया भी होता है कि भाई मैं कैसा परफॉर्म करूंगा, मेरे कितने मार्क्स आए हैं, उसके बेसिस में मैं क्या शॉर्टलिस्ट होऊंगा कि नहीं होऊंगा। तो दिल्ली यूनिवर्सिटी में काफी सारे कॉलेजेस हैं, जैसे आपका डीबीई हो गया, department of business economics, then DSC हो गया, जो आपका दिल्ली स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स है, देन उसके बाद आपके सामने डीएफएस है, डिपार्टमेंटल ऑफ फाइनेंशियल स्टडीज। तो ये सारे कॉलेजेस बहुत ही टॉप कॉलेजेस माने जाते हैं जहां पे आप एडमिशन ले सकते हो। लेकिन इनका जो फॉर्म होता है वो आपको CAT के रिजल्ट से पहले पहले फिल करना पड़ता है। तो जैसे ही डीयू के फॉर्म आएंगे मैं आपको यहाँ पे चैनल पे अपडेट कर दूंगा। देन आपके सामने कुछ कॉलेजेस होते हैं टाइप सी कॉलेज, जिसमें आप CAT रिजल्ट के बाद भी अप्लाई कर सकते हो। वैसे तो इनकी वेबसाइट पे आ जाता है कि अभी लास्ट डेट है, अभी लास्ट डेट है, लेकिन CAT के बाद ये अपने फॉर्म्स को रीओपन करते हैं। पिछले पांच सात सालों से रीओपन कर रहे हैं, तो कोई आपको स्ट्रेस नहीं लेना है। जैसे कि आईआईटी की अगर मैं बात करूं तो आईआईटी के जो फॉर्म होते हैं वो आप CAT रिजल्ट के बाद भी फिल कर सकते हो। सिमिलरली अगर मैं बात करूं आईएमटी गाजियाबाद की, तो आईएमटी गाजियाबाद में अगर आप एडमिशन लेना चाहते हो तो ये कॉलेज भी भाई अपने फॉर्म्स रीओपन करता है बाद में। देन अगर मैं बात करूं आईएमआई दिल्ली, तो ये जो कॉलेजेस ये अपने फॉर्म्स को रीओपन करता है। ऐसी बहुत सारे और भी कॉलेजेस हैं जिनके बारे में आपको मैं टाइम टू टाइम अपडेट करता रहूंगा। तो आपको एक थोड़ी बहुत क्लैरिटी मिल पा रही है कि किस तरह से MBA एडमिशन प्रोसेस काम करता है और आपको कब कौन से फॉर्म में अप्लाई करना है, ठीक है। ये भी बहुत अच्छे इंस्टीट्यूट है। तो आप क्या करोगे, एक स्मार्ट जो कैंडिडेट होगा वो क्या करेगा, वो टाइप ए कॉलेजेस के फॉर्म पहले फिल कर देगा, टाइप बी पे वो ट्रैक रखेगा कि भाई उनकी क्या कट ऑफ है, क्या उनका स्कोर चाहिए होता है, आपका स्कोर उतना आ रहा है कि नहीं आ रहा, क्या आप एक्सपेक्टेड कट ऑफ के आसपास मीटअप कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे। एंड टाइप सी के जो फॉर्म्स हैं वो एंड में भरेगा, जब रिजल्ट आ जाएगा, भाई अगर वो मीटअप कर रहा है तो उस कॉलेज का फॉर्म भर देगा, नहीं तो नहीं भरेगा। तो आई होप आपको काफी सारी चीजें यहाँ पे समझ में आ रही हैं। और इसके साथ ही अगर आप एक प्रिपरेशन कर रहे हो CAT की, आप चाहते हो कि सर मुझे एक ब्लूप्रिंट दे दो, कौन कौन से टॉपिक मुझे पढ़ने चाहिए जिनसे मेरा सिलेक्शन होगा, तो मैंने यहाँ पे एक आपको एक लिस्ट दे दी है। ये Quants है, LRDI और Verbal है। Quants में सिलेबस आपका सबसे ज्यादा होता है, अरिथमेटिक आपको सबसे पहले कर लेना चाहिए, उसके बाद आपको अलजेब्रा करना चाहिए, देन आपको ज्योमेट्री, देन आपके सामने मॉडर्न मैथ्स के जो टॉपिक्स हो गए, देन नंबर सिस्टम, पांच मॉड्यूल्स आपके सामने रहते हैं। LRDI में आपको प्रैक्टिस बहुत करनी है, कोशिश करा करो डेली दो तीन सेट सॉल्व करने की, जिससे आपका भाई एक रिदम बना रहे। एंड प्रीवियस पांच से छह सालों का हर एक सेट सॉल्व कर लो। टॉपिक्स की अगर मैं बात करूं तो linear arrangement, circular, numeric logic, games and tournament, truth and lie, critical path, Venn diagram के क्वेश्चन काफी आने लगे हैं। उसका डीआई में अगर आप देखोगे तो टेबल एंड चार्ट के मिसलेनियस क्वेश्चंस आते हैं। Verbal में अगर हम लोग बात करें तो Verbal में आरसी का कंपोनेंट सबसे ज्यादा रहता है, तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के RC, title based RC, inference based RC, fact based RC, tone based RC, स्ट्रक्चर्ड बेस्ड आरसी क्वेश्चन, ये सब आपको करने हैं। देन आपको para jumbles, para summary, para completion, critical reasoning करना है। क्रिटिकल रीजनिंग के जो क्वेश्चंस होते हैं वो आपसे आरसी में पूछे जाते हैं। इसके साथ साथ भाई आपको ऑड वन आउट करना है, इसके साथ साथ आपको फिल इन द ब्लैंक्स करना है। ये नए टॉपिक्स हैं जो अब CAT में पूछे जाने लगे हैं, तो ये सब चीज अगर आप कर लोगे तो आपका CAT का पूरा का पूरा प्रिपरेशन एक बहुत ही स्ट्रक्चर्ड तरीके से हो जाएगा। अगर आप सेल्फ प्रिपेयर कर रहे हो वेल एंड गुड है, नहीं तो हमने भाई अपना CAT का crash course लॉन्च कर दिया है जिसमें आपकी पूरी की पूरी प्रिपरेशन आप अपने कन्वीनियंस पे कर सकते हो। आप में से बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जिनको एक crash course की रिक्वायरमेंट, सर मुझे बेसिक से एडवांस तक तैयारी करा दो मिनिमम पॉसिबल टाइम में, लेकिन मेरे साथ टाइम इश्यूज भी हैं, मैं अपनी कन्वीनियंस पे पढ़ना चाहता हूँ, वीकेंड में ज्यादा टाइम देना चाहता हूँ, रात में पढ़ सकता हूँ, सुबह पढ़ सकता हूँ। तो इसीलिए हमने एक crash course लॉन्च कर दिया जिसमें आपको 150 आवर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे, जिसमें एक एक टॉपिक बिल्कुल बेसिक से एडवांस तक, Quants का, Verbal का, LRDI का आपको कराया गया कॉन्सेप्ट के साथ, क्वेश्चन प्रैक्टिस के साथ। एंड ये सारे के सारे जो रिकॉर्डेड वीडियोस है ये अलग से रिकॉर्ड हमने किए हैं, ये कोई लाइव सेशन की रिकॉर्डिंग नहीं है, क्योंकि लाइव सेशन में आपको पता है इंटरेक्शन होता है, कभी डाउट डिस्कस हो रहा है, टाइम ज्यादा लगता है। ये एकदम एग्जाम ओरिएंटेड पूरा का पूरा वीडियो लेक्चर है। इसके साथ ही लास्ट पांच सालों के CAT के जितने भी पेपर हुए हैं उसमें Quants, Verbal, LRDI का हर एक क्वेश्चन भी आपको अलग से सॉल्व करा दिया है, ताकि भाई वीडियोस की हेल्प से आपको समझ में आ पाए कि एग्जाम कंडीशन में वो क्वेश्चंस कैसे करने थे। इस कोर्स को आप अपने विंडोज लैपटॉप में या एंड्रॉइड डिवाइस में या आईफोन या आईपैड में चला सकते हो। एंड इसके साथ साथ आपको प्रैक्टिस के लिए हमने 100 प्लस टॉपिक टेस्ट प्रोवाइड करें। भाई हर एक टॉपिक का आपको टेस्ट मिलेगा, इजी, मॉडरेट, एडवांस, आपको वहां पे डिटेल सॉल्यूशन, डिटेल एनालिसिस मिलेगा, आपको सेक्शनल टेस्ट मिल जाएंगे, 24 सेक्शनल टेस्ट मिलेंगे, 8 Quants के, 8 Verbal के, 8 LRDI के। एंड इसके साथ साथ आपको 24/7 डाउट फोरम में मिलेगा। पूरी प्रिपरेशन में कहीं भी कोई क्वेश्चन है, कोई चैलेंज है, वो आपका यहाँ पे कंसिडर होता चलाएगा। इसके साथ ही 30 national level full length mocks आपको मिलेंगे with detail analysis and solution. ये जो फुल लेंथ मॉक्स होंगे ये एक्चुअल CAT पैटर्न पे होंगे, उसी इंटरफेस पे होंगे एंड आपको एक एक चीज का कंप्लीट एनालिसिस मिलेगा। कितने क्वेश्चन आपने सही करे, कितने गलत करे, टॉपर के वीजा वीजा आप कहां स्टैंड करते हो, क्या आप इजी क्वेश्चन ज्यादा कर पाए, हार्ड क्वेश्चन में आपने टाइम वेस्ट तो नहीं किया। जब इस तरह का एनालिसिस मिलेगा तो आपको एक कंप्लीट आइडिया लगेगा अपनी प्रिपरेशन को कैसे बेटर कर सकते हो एंड फुल फ्लेजेड आपकी प्रिपरेशन बिल्कुल ए से जेड लेवल तक की हो जाएगी, बिल्कुल बेसिक से एडवांस तक आपकी प्रिपरेशन होगी इस बैच से, इस crash course से। एंड भाई आपको मैं बता देता हूं इस crash course का जो फीस है वो है डबल नाइन डबल नाइन, लेकिन अभी जो फर्स्ट हंड्रेड स्टूडेंट्स हैं उनके लिए जो फीस है that is five triple nine. तो अगर आप इस कोर्स में एनरोल करना चाहते हो आप हमारी वेबसाइट पर जा सकते हो Studybuzz dot co dot in पे। एंड अगर आपको भाई डेमो लेक्चर्स देखने हैं तो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको डेमो प्रोवाइड कर दिया है, Quant का भी, Verbal का भी, LRDI का भी कंप्लीट रिवीजन वीडियोस है, वहां से आपको पता चल जाएगा हम किस तरह से पढ़ाते हैं, समझाते हैं, सिखाते हैं। अगर आपको लगता है चीजें आपको समझ में आ रही हैं तो भाई आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो। तो I hope आप लोगों को काफी अच्छा लगा होगा, इस वीडियो से काफी ज्यादा इंसाइट्स आपके डेवलप हुए होंगे। अगर आपको CAT की टेस्ट सीरीज में भी सिर्फ एनरोल करना है वो भी हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है। कोई और क्वेश्चन या क्वेरी है related to CAT form filling या फिर कॉलेज सिलेक्शन तो नीचे कमेंट कर देना, उसके ऊपर भी मैं आपके लिए वीडियो बना दूंगा। और कोई चीज पूछना चाहते हो तो ये हमारा हेल्पलाइन नंबर है double nine five eight nine three double seven zero five, यहाँ पे आप व्हाट्सएप कॉल भी कर सकते हैं। So all the very very best, thank you so much and take care.